इंडिया टीवी, क्राइम अलॉट और बावन दो पहिया वाहन एक पिस्टिल, दो देशी कट्टे, तीन कार्टूस भी बरामत किये ब्रमहास्त्र ओपरेशन की जानकारी देते हुए एस पी हर्श वर्धन अगरवाल ने बताया है कि अभियान जिले में डीजीपी, एडीजी, क्राइम, आईजी, भरतपूर के निर्देश पर चलाया गया 12 घंटों का विशेश अभियान चलाया गया जिसमें आज समाजिक तत्वा अपरादियों के विरुद को 71 टीमों ने करीब साड़ चार सु जगा दबिश दी इस दबिश के दोरान 724 गिरफ्तारिया की गई है जिसमें करीब 60 तो एचेस और हाड कोर हैं जिनके विरुद कारवाई की गई है 55 वारेंटी हैं जिसमें पुराने समय से फरार कई सारे व्यक्ति थे इसके अलावा 81 जो व्यक्ति हैं जो आन्य प्रकरणों में वांचित थे विशेश करके राजकारे में बाधा के वो SCST के गंभीर मामगों में वांटेट हैं कुछ प्रकरण तो 2016 के भी हैं जिसमें 40 व्यक्ति वो एक साथ गिरफ्तार किया गया है इसके अलावा समाजिक तत्व करीब 500 हैं जिनको पुलिस ने डिटेन किया वा कारवाई की है आम सेक्ट के तीन मुकद में दर्ज में तीन व्यक्तियों गिराफ्तार किया गया है जिसमें एक पिस्टल दो देशी कट्टे तीन कार्तुस बरामत किया वा उनसे पूछता जारी है आगेगी करवाई के लिए चकेरी गाओं में जिसमें टिप्रिंग से संबंदित साथ व्यक्तियों को डिटेन किया गया वह उनसे पूछता जारी है जैसे कि बात्चीत आएगी उस अकॉर्डिंग्ली करवाई की आएगी इसके अलाबा कई सारे 22 फोर विलर वहिकल्स और 52 विलर वहिकल्स को भी पुल चलता रहेगा और कुछ भी किसी भी प्रकार के जो समाजिक तत्व हैं जो शांती बंग करते रहेंगे उनके ब्रुद हमकारवाई जारी रखेंगे ताकि जो आम जन्ता में पुलिस का विश्वास बना रहेगी पुलिस अधिक शक्त ने बताया है कि जिले में शांती वा कानून विवस्ता बनाये रखने के लिए ऐसे अभियान पुलिस चलाती रहेगी ताकि आम जन्ता में पुलिस का विश्वास बना रहे जर्म कितना भी संगीन क्यों ना अपरादे कितना भी शातिर क्यों ना हर रास से उठेगा परता सामने आएगी हर खबर की सचाएगी इंडिया टीवी क्रार इंडिया एलॉर्ट पर क्राइव कि खबरों से अपडेटर रहने के लिए इंडिया टीवी क्राइमे न चनल यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें बेल याइकन दबानाह को भीचिवास न भूलें